एसेट से आपके पॉकेट में पैसे आते हैं और लाइबिलिटी से आपके पॉकेट से पैसे निकलते हैं। कुछ भी या तो एसेट हो सकता है या लाइबिलिटी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल ये है आईफोन 15 प्रो, इसकी कीमत जो है वो ऑलमोस्ट एक लाख साठ हजार रुपए है। अब जो व्यक्ति कंटेंट क्रिएटर है, जो यूट्यूब पे वीडियोस डालता है या इंस्टाग्राम पे कंटेंट बनाता है, उसके लिए ये हो सकता है एसेट है, क्योंकि वो इस फोन को यूज कर सकता है वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए या Video Editing के लिए और इससे वो पैसे कमा सकता है। लेकिन एक नॉर्मल व्यक्ति के लिए ये एक लाइबिलिटी हो सकता है। उसी प्रकार एक कार एसेट हो सकता है अगर आप इसे खरीदते हैं और इसे आप रेंट करते हैं और इससे आप पैसे कमाते हैं। वहीं पर ये एक लाइबिलिटी हो सकता है अगर आप सोशल स्टेटस को मेंटेन करने के लिए अपने बजट के बाहर का कार खरीदते हैं, तो ये डेफिनेटली एक लाइबिलिटी है। उसी प्रकार आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि एक अपार्टमेंट कैसे एसेट हो सकता है और कैसे लाइबिलिटी हो सकता है। मैं आपके सारे कमेंट्स पढ़ूंगा। रॉबर्ट कियोसाकी के बुक से मैंने कैश फ्लो स्टेटमेंट सीखा है डिफरेंट लोगों का। तो जो गरीब लोग होते हैं उनका जो इनकम स्टेटमेंट है वो कुछ ऐसा दिखता है, जहां पे वो एक कोई जॉब कर रहे होते हैं, उस जॉब से उनको सैलरी मिलती है और सैलरी मिलते ही उनके पैसे खर्च हो जाते हैं। तो उनका जो बैलेंस शीट है वो पूरा खाली है, ना ही उनके पास कोई एसेट है, ना ही कोई ज्यादा लाइबिलिटी है। दूसरा कैश फ्लो स्टेटमेंट सबसे इंटरेस्टिंग है, जो है मिडिल क्लास लोगों का कैश फ्लो स्टेटमेंट। तो इनके पास भी एक जॉब होती है और इनके बैलेंस शीट में कई सारी लाइबिलिटीज होती हैं, जैसे घर का लोन हो गया, कार लोन हो गया, क्रेडिट कार्ड बिल हो गया, स्कूल लोन हो गया, या प्लस जितनी भी सारे लोन्स है सब इस कैटेगरी में आती है। तो इस लाइबिलिटीज की वजह से इनके जो पैसे हैं वो आते ही सबसे पहले लाइबिलिटीज में खर्च हो जाते हैं, तो इनके पास कोई भी एसेट नहीं होता है। लेकिन जो अमीर व्यक्ति होते हैं उनका जो इनकम स्टेटमेंट है वो कुछ ऐसा दिखता है। इनके पास भी एक जॉब या बिजनेस होता है, उससे इनको इनकम आती है, प्लस इनके पास कई सारे एसेट्स होते हैं। एसेट्स जैसे प्रॉपर्टीज हो गई, स्टॉक्स हो गया, बॉन्ड्स हो गया, कैश हो गया या इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज हो गई। तो इस कारण इनका जो एसेट है यहां से भी इनके पास पैसे आ रहे हैं और मेन जो जॉब और बिजनेस है उनसे भी पैसे आ रहे हैं। इनके इनकम स्टेटमेंट में आप देख सकते हैं कई सारे डिफरेंट काइंड्स ऑफ इनकम है। रेंटल इनकम हो गया, डिविडेंड हो गया, इंटरेस्ट हो गया, रॉयल्टीज हो गया। और क्योंकि इनके डिफरेंट टाइप्स ऑफ इनकम है, इससे इनका एक्सपेंसेस एंड लाइबिलिटीज पेमेंट करने में उनको दिक्कत नहीं आती है और ये सारे खर्चे करने के बाद भी इनके पास बहुत ज्यादा पैसे बचते हैं। तो अगर हम इस कैश फ्लो स्टेटमेंट से एक पॉइंट कोई याद रखें तो बेसिक वेल्थ फॉर्मूला यही है कि अमीर लोग खरीदते हैं ज्यादा एसेट, जिससे वो ज्यादा पैसे कमाते हैं और उन पैसों को यूज करके वो और ज्यादा एसेट खरीदते हैं और इन एसेट्स की वजह से उनको मिलती है financial freedom. Financial freedom यानी आपको पैसे के लिए काम ना करना पड़े, आप काम कर रहे हो क्योंकि लाइफ में कुछ करना है। आपके काम करने का जो मेन मोटिवेशन फैक्टर है वो पैसे नहीं है। लेकिन इसका एक ऑपोजिट फॉर्मूला भी है जो है वेल्थ डिस्ट्रॉइंग फॉर्मूला। इसमें जो गरीब लोग होते हैं या जो मिडिल क्लास लोग होते हैं वो ज्यादा खरीदते हैं लाइबिलिटीज, जिससे वो लोन्स और ईएमआई के ट्रैप में फंसते हैं और इस कारण वो लाइफ टाइम तक स्ट्रगल करते हैं। तो आपको डिसाइड करना है कि आपको वेल्थ डिस्ट्रॉइंग फॉर्मूला को यूज करना है या फिर वेल्थ बिल्डिंग फॉर्मूला को। तो इस video में मैं आपके साथ 12 ऐसे एसेट शेयर करूंगा जिसमें अगर आप इन्वेस्ट करते हो या जिसे आप ज्यादा एक्वायर करते हो तो आप जल्दी अमीर बनेंगे और आप financial freedom जल्दी अचीव कर पाएंगे। तो पहला एसेट है कैश। आप शायद बोलेंगे वाह सर क्या आपने चीज बोल दी, कैश, मुझे तो पता ही नहीं था कि कैश बहुत बड़ा एसेट है। लेकिन ऐसी बात नहीं है। देखो, कैश is king. जो दुनिया की जो सबसे बड़ी कंपनीज है, चाहे आप इंडिया की ले लो या बाहर की एग्जांपल ले लो या फिर जितने भी अमीर लोग हैं, उनके पास बहुत ज्यादा कैश रिजर्व्स हैं। जैसे एग्जांपल के लिए ये है रिलायंस इंडस्ट्रीज। तो अगर आप इनका बैलेंस शीट चेक करें तो इनके पास जो रिजर्व्स है वो ऑलमोस्ट seven lakh eighty six thousand seven hundred and fifteen crore का है। अगर हम गूगल का एग्जाम्पल लें तो उनके पास भी ऑलमोस्ट 100 बिलियन डॉलर्स का कैश रिजर्व्स है। बर्कशायर हैथवे यानी वॉरेन बफेट की कंपनी के पास 276 बिलियन डॉलर्स का कैश रिजर्व्स पड़ा हुआ है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि इतनी बड़ी कंपनीज के पास इतना ज्यादा कैश रिजर्व्स क्यों है? तो इसका सिंपल सा आंसर यही है कि जब भी उनको कोई अपॉर्चुनिटी मिले तो उस अपॉर्चुनिटी में इन्वेस्ट करने के लिए इनके पास पैसे होने चाहिए। इसीलिए बड़ी कंपनीज या फिर अमीर लोग बहुत ज्यादा कैश रिजर्व्स रखते हैं। सबसे बड़ी मिस्टेक जो मिडिल क्लास लोग करते हैं वो है कि वो फुल्ली इन्वेस्टेड रहते हैं। अगर उनके पास पांच लाख रुपए पड़े हुए हैं तो उन्हें लगता है कि यार इस पांच लाख रुपए को जल्दी कहीं पे इन्वेस्ट करें, तो वो क्या करते हैं, वो स्टॉक्स में पैसे लगा देते हैं या फिर म्यूचुअल फंड्स में पैसे लगा लेते हैं। तो इस कारण अगर कोई अपॉर्चुनिटी आती है, जैसे कि अगर कोई मार्केट क्रैश आया या फिर कोई बिजनेस आइडिया आया, तो उनके पास पैसे ही नहीं होते हैं उसे कैपिटलाइज करने के लिए। तो मेरा एडवाइस आपके लिए ये रहेगा कि कभी भी फुल्ली इन्वेस्टेड ना रहें और साथ ही साथ अपना एक इमरजेंसी फंड जरूर बना लें। इमरजेंसी फंड यानी वो पैसे जो आप सिर्फ इमरजेंसी के टाइम में यूज करोगे। अगर आप फुल्ली इन्वेस्टेड रहेंगे, अगर लाइफ में कोई हादसा होता है जिस कारण आपका जो कैश इनफ्लो है वो बंद हो जाता है, तो फिर आपको प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। इसीलिए इमरजेंसी फंड बहुत इंपॉर्टेंट है। और इमरजेंसी फंड सेव करने का सबसे बेस्ट तरीका है फिक्स्ड डिपॉजिट में इन्वेस्ट करना। फिक्स्ड डिपॉजिट में आप अपने पैसे बैंक में रखते हैं और वहां से आपको फिक्स्ड इंटरेस्ट मिलता है। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम एफडी के साथ यह है कि आपको जो इंटरेस्ट है वो बहुत ज्यादा नहीं मिलता है। On an average six to seven percent आपको एनुअल इंटरेस्ट मिलता है और साथ ही साथ आपके पैसे भी लॉक हो जाते हैं एफडी में। और अगर आप मैच्योरिटी से पहले एफडी तोड़ते हैं तो आपको पेनल्टी लगती है। इसीलिए आपको नॉर्मल एफडी नहीं, आपको करनी चाहिए smart FD through Stable Money. तो अगर आप Stable Money के थ्रू फिक्स्ड डिपॉजिट करते हैं तो आपको 9.1% तक का रिटर्न्स मिल सकता है। और सबसे बेस्ट फीचर Stable Money की ये है कि आप कभी भी अपने पैसे विड्रॉ कर सकते हैं और पैसे आपके बैंक अकाउंट में तुरंत आ जाते हैं। Stable Money पर आप 200 से ज्यादा बैंकों का एफडी कंपेयर कर सकते हैं और अपने लिए बेस्ट एफडी को चुन सकते हैं। और बात करें सिक्योरिटी की, तो सारे बैंक एफडीज इंश्योर्ड है डीआईसीजीसी आईसीजीसी से, जो कि आरबीआई की सब्सिडरी है, जो हर यूजर को हर बैंक अकाउंट में पांच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस देती है। Stable Money के साथ आप अलग-अलग बैंक अकाउंट में फिक्स डिपॉजिट कर सकते हैं बिना उसमें सेविंग्स अकाउंट खोले। Stable Money आपको डायरेक्टली बैंक से कनेक्ट करता है, तो पैसे डायरेक्टली Stable Money में सेव नहीं होते हैं। तो डिस्क्रिप्शन एंड पिन कमेंट में Stable Money का लिंक दिया हुआ है, जिस पर क्लिक करके आप नॉर्मल एफडी नहीं स्मार्ट एफडी कर सकते हैं और ज्यादा रिटर्न्स कमा सकते हैं अपने इमरजेंसी फंड के लिए। दूसरा एसेट जिसमें अमीर लोग इन्वेस्ट करते हैं वो है रियल एस्टेट। एक मैंने बहुत ही कमाल की बुक पढ़ी है, the millionaire real estate investor. ये बुक बहुत ही कमाल की बुक है और अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं इसका समरी भी डाल दूंगा। इस बुक में ना बेसिकली बताया गया है कि अमीर लोग और गरीब लोग कैसे इन्वेस्ट करते हैं रियल एस्टेट में। तो इस बुक में बताया गया है कि जो अमीर लोग होते हैं वो डेट को बहुत ही स्मार्टली यूज करते हैं, यानी वो लोन लेते हैं ऐसे प्रॉपर्टीज खरीदने में जहां से उनको रेंट मिले और उस रेंट से वो अपना ईएमआई पे करते हैं। और वो सिर्फ एक प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट नहीं करते हैं, वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रॉपर्टीज में इन्वेस्ट करते हैं जहां से उनको रेंटल इनकम मिले और साथ ही साथ लॉन्ग टर्म में जो प्रॉपर्टी की वैल्यू है वो भी बढ़नी चाहिए। दूसरा स्ट्रैटेजी जो अमीर लोग यूज करते हैं रियल एस्टेट इन्वेस्टिंग में वो है डाइवर्सिफिकेशन, यानी वो कभी भी एक टाइप ऑफ प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट नहीं करते हैं। वो अपार्टमेंट में इन्वेस्ट करते हैं, वो रेंटल स्पेस खरीदते हैं, वो प्लॉट खरीदते हैं, लैंड खरीदते हैं, जहां से लॉन्ग रन में उनकी जो कैपिटल एप्रिसिएशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ती है और डाइवर्सिफिकेशन की वजह से जो रिस्क है वो बहुत कम हो जाता है कंपेयर टू जब आप सिर्फ एक ही प्रॉपर्टी टाइप में इन्वेस्ट करते हैं तो। और इस बुक के अकॉर्डिंग जो मिडिल क्लास लोग होते हैं वो अपने लाइफ का सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट करते हैं अपने घर में, और उस घर को लेने के लिए वो बीस से तीस साल का लोन भी लेते हैं ऑन एन एवरेज। और दूसरी प्रॉब्लम ये है कि वो कैपिटल एप्रिसिएशन पर ध्यान ना देकर वो इमोशनल होकर प्रॉपर्टी खरीदते हैं कि अपना घर होना चाहिए, चाहे लोकेलिटी कैसी भी हो, लेकिन वो जो सेंस ऑफ ओनरशिप है उनको वो चाहिए होता है। तो की डिफरेंस वही है कि अमीर लोग लोन को स्मार्टली यूज करते हैं और उनकी जो माइंडसेट होती है कि रेंटल इनकम तो मिले ही, साथ ही साथ जो प्रॉपर्टी की वैल्यू है वो भी तेजी से बढ़नी चाहिए आने वाले सालों में। तो ये था एसेट नंबर टू जिसमें अमीर लोग इन्वेस्ट करते हैं, वो है रियल एस्टेट। अब आते हैं एसेट नंबर थ्री पे, और जो सबसे पॉपुलर है वो है स्टॉक्स। तो जब आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं तो आप उस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं। और जो की डिफरेंस है अमीर लोगों में या उन लोगों में जिनकी माइंडसेट उतनी स्ट्रांग नहीं है, अमीर लोग फोकस करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, वहीं पर जो मिडिल क्लास लोग हैं वो जनरली शॉर्ट टर्म गेन्स में ज़्यादा ध्यान देते हैं और वो इमोशनली बहुत रिएक्ट करते हैं। तो जब आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको दो फायदा मिलता है, एक तो है आपका स्टॉक एप्रिसिएशन और दूसरा है आपका डिविडेंड। जैसा कि आप देख सकते हैं ये है भारतीय एयरटेल का स्टॉक। तो अगर आपने इस कंपनी में पांच साल पहले इन्वेस्ट किया होता तो आप देख सकते हैं कि आपके जो पैसे हैं वो ऑलमोस्ट 3.7 टाइम्स ग्रो हो चुके होते हैं। तो ये तो हो गया आपका स्टॉक एप्रिसिएशन। और इसी के साथ साथ एयरटेल ने आठ रुपए पर शेयर का डिविडेंड भी दिया है इस साल, तो ये भी एक सोर्स ऑफ इनकम है और जिससे अमीर लोग और अमीर होते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए इस साल वॉरेन बफेट को पांच स्टॉक से 4.36 बिलियन डॉलर्स का डिविडेंड मिला है। आप देख सकते हैं बैंक ऑफ अमेरिका से 991.5 मिलियन डॉलर्स, ओसीडेंटल पेट्रोलियम से 897.5 मिलियन डॉलर्स, एप्पल से 869.3 मिलियन डॉलर्स, शेवरॉन से 822.1 मिलियन डॉलर्स और कोका कोला से 776 मिलियन डॉलर्स का। तो जब आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं और वो अगर कंपनी अच्छी होती है तो आपको लॉन्ग रन में स्टॉक एप्रिसिएशन भी मिलता है, साथ ही साथ डिविडेंड भी मिलता है और ये काफी बढ़िया passive income हो सकता है आप सभी के लिए। अब आते हैं एसेट नंबर फोर पे, जिसमें अमीर लोग बहुत इन्वेस्ट करते हैं, वो है म्यूचुअल फंड्स। म्यूचुअल फंड्स में बेसिकली आप पैसे देते हैं किसी एएमसी को और वो आपके बिहाफ में इन्वेस्ट करते हैं स्टॉक्स में या डेट में या कैश में। और म्यूचुअल फंड में जब आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप डाइवर्सिफिकेशन का आपको फायदा मिलता है, आपको प्रोफेशनल मैनेजमेंट मिलती है, यानी आपके जो पैसे हैं वो क्वालिफाइड प्रोफेशनल लोग मैनेज कर रहे हैं जिनका फुल टाइम काम ही है पैसे इन्वेस्ट करना। और साथ ही साथ आपका रिस्क भी कम हो जाता है कंपेयर टू जब आप एक सिंगल स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी मेन डिफरेंस यही है कि जो लोग नॉर्मल व्यक्ति होते हैं वो नॉर्मल एसआईपी करते हैं और जो अमीर लोग होते हैं वो करते हैं स्मार्ट एसआईपी। जैसे नॉर्मल एसआईपी में यहाँ हम मान लेते हैं कि आप दस हजार रुपए इन्वेस्ट करते हैं और आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं फिफ्टीन परसेंट का रिटर्न्स, तो नेक्स्ट दस साल में आपने टोटल इन्वेस्ट किया है बारह लाख रुपए और जो आपकी टोटल वैल्यू है वो ऑलमोस्ट ट्वेंटी एट लाख रुपीज हो चुकी है। और यहीं पे जो अमीर लोग होते हैं वो थोड़ा सा ट्विस्ट ये लेके आते हैं कि अगर उनको दस हजार रुपए महीने इन्वेस्ट करना है तो वो एनुअल स्टेप अप का यूज करते हैं, यानी हर साल ये जो मंथली एसआईपी है वो दस परसेंट से बढ़ जाती है। और अगर वो भी फिफ्टीन परसेंट का एनुअल रिटर्न्स अचीव करेंगे तो आप देख सकते हैं नेक्स्ट टेन ईयर्स में ऑलमोस्ट फोर्टी लाख रुपीस का उनका पोर्टफोलियो हो गया है। और साथ ही साथ जो अमीर लोग होते हैं वो अपने म्यूचुअल फंड्स को भी एक्टिवली मैनेज करते हैं। अगर मार्केट बहुत ज्यादा क्रैश हो जाता है या बहुत डिप आता है तब वो लमसम इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि उनके पास बहुत कैश रिजर्व भी होता है, तो इससे उनको बहुत फायदा मिलता है। तो ये था एसेट नंबर फोर जिसमें अमीर लोग इन्वेस्ट करते हैं, वो है म्यूचुअल फंड्स। अब आते हैं एसेट नंबर फाइव पे, जो है बॉन्ड्स। बॉन्ड्स में बेसिकली आप किसी कंपनी या फिर गवर्नमेंट को पैसे देते हैं और उसके बदले आपको फिक्स्ड इंटरेस्ट मिलता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये कुछ स्टेट गवर्नमेंट गारंटीड बॉन्ड्स हैं। तो जैसे एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, ये है Kerala infrastructure investing fund board. इसमें अगर आप पांच लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको एनुअली 8.95% का रिटर्न्स मिलेगा। और यहाँ पे कंप्लीट कैश फ्लो भी आप देख सकते हैं कि अगर आप पांच लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो 22 दिसंबर को आपको ग्यारह हजार रुपए मिलेगा इंटरेस्ट। फिर 2025 में भी आपको इंटरेस्ट मिलेगा 22 मार्च को, 22 जून को, 22 सितंबर को, 22 दिसंबर को। तो आप देख सकते हैं कि आपके पाँच लाख रुपए के इन्वेस्टमेंट पर आपको ऑलमोस्ट चार लाख रुपए का इंटरेस्ट पेमेंट मिलेगा और जो टोटल रिटर्न्स आपको मिलेगा वो आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट नौ लाख रुपए का मिलेगा। ये मैं आपको रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ, ये मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ कि बॉन्ड्स कैसे काम करता है। तो पांचवा एसेट जिसमें अमीर लोग बहुत इन्वेस्ट करते हैं वो है बॉन्ड्स। तो अब आते हैं एसेट नंबर सिक्स पे जो है डिजिटल एसेट्स। देखिए फिजिकल एसेट होना तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन आज के जमाने में डिजिटल एसेट को भी उतना ही इंपॉर्टेंस दिया जाता है। तो अगर आपके पास इंस्टाग्राम पे या फिर यूट्यूब पे काफी अच्छे फॉलोअर्स हैं या फिर आपने कुछ वेबसाइट्स या फिर ऐप्स डेवलप की हैं तो इसे डिजिटल एसेट कहते हैं।
इसमें सबसे बड़ी एडवांटेज ये है कि इसमें स्केलेबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है, यानी बहुत जल्दी आप बहुत लोगों तक पहुंच सकते हैं और आप अपने डिजिटल प्रोडक्ट से काफ़ी बढ़िया passive income भी बना सकते हैं। और इसका फीचर ये है कि इसमें आपका जो रिटर्न्स है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है कंपेयर टू आपके इन्वेस्टमेंट पे, क्योंकि वेबसाइट बनाना या फिर ऐप बनाना या फिर कंटेंट क्रिएट करना, इसमें उतने पैसे नहीं लगते हैं, लेकिन जो रिटर्न्स है वो काफ़ी एक्सपोनेंशियल रिटर्न्स आपको मिल सकता है अगर आप बढ़िया प्रोडक्ट या फिर बढ़िया कंटेंट बनाते हैं तो। जैसे कि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बिजनेस है वो है डोमेन नेम का। जैसे फॉर एग्जांपल मेरा डोमेन नेम ये है bookpillow डॉट इन। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना कि बहुत सारे डोमेन्स को वो खरीद लेते हैं, डोमेन नेम को वो खरीद लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये कार्स डॉट कॉम है, ये किसी ने पहले ही खरीद रखा था और जो बाद में बिका है 872 मिलियन डॉलर्स में। उसी तरीके से आप देख सकते हैं बिजनेस डॉट कॉम है, लास वेगस डॉट कॉम है। तो ये भी एक बहुत ही यूनिक बिजनेस आइडिया है जो बहुत लोग इसमें काम करते भी हैं और इसका इंपॉर्टेंस अमीर लोग समझते हैं, इसीलिए वो डिजिटल एसेट में बहुत इन्वेस्ट करते हैं। अब आते हैं एसेट नंबर 7 पे जो है इक्विपमेंट्स। बहुत सारे अमीर लोग क्या करते हैं कि वो बहुत ही एक्सपेंसिव इक्विपमेंट्स को खरीद लेते हैं और फिर उसे वो रेंट पे चढ़ा देते हैं, जिससे कि उनको काफी बढ़िया इनकम होती है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कंस्ट्रक्शन मशीनरीज हो गया, क्रेन्स हो गया, बुलडोजर हो गया, इन सब की रिक्वायरमेंट्स आपको हमेशा रहने वाली है। और बहुत सारे जो बिल्डर्स होते हैं वो ये मशीन्स को नहीं खरीदते हैं, वो बेसिकली रेंट पे ले लेते हैं। तो इसमें भी काफी बढ़िया इनकम हो जाती है अमीर लोगों की। और साथ ही साथ इवेंट इक्विपमेंट्स हो गया, जैसे कि साउंड सिस्टम हो गया, स्टेज हो गया, प्रोजेक्टर हो गया, माइक्स हो गया, ये भी आप रेंट पे चढ़ा के काफी बढ़िया इनकम जनरेट कर सकते हैं। साथ ही साथ एग्रीकल्चरल मशीनरीज हो गई, ट्रैक्टर्स हो गया, हार्वेस्टर्स हो गया, इरिगेशन सिस्टम हो गया। तो इसमें आपको बस वन टाइम इन्वेस्टमेंट करनी होती है और थोड़ा बहुत मेंटेनेंस में खर्चा होता है, लेकिन इसकी डिमांड हमेशा आपको मिलेगी। डिपेंडिंग काम कितना है तो आपको घंटे का दस हजार से लेके पचास हजार रुपये भी मिल सकते हैं अगर आप राइट एरिया में रहते हैं जहाँ पे इन सब चीज़ों की रिक्वायरमेंट है तो। और अमीर लोग इसका फ़ायदा बहुत अच्छे से उठाते हैं, तो उन्हें पता है कि बहुत लोगों के पास पैसे नहीं हैं एक्सपेंसिव इक्विपमेंट्स खरीदने के लिए, तो वो उसमें इन्वेस्ट करते हैं और रेंट से काफ़ी बढ़िया पैसे कमाते हैं वो। अब आते हैं एसेट नंबर 8 जो है कमोडिटीज, जैसे गोल्ड हो गया, silver, platinum, oil, fine art, wine, इन सब चीज़ों में भी अमीर लोग काफ़ी इन्वेस्ट करते हैं, जिससे कि लॉन्ग रन में इनको काफ़ी फायदा होता है। एसेट नंबर 9 है पेटेंट्स। अगर आपने कुछ इन्वेंट किया है या फिर आपने कुछ बनाया है तो अमीर लोग उसका पेटेंट बना लेते हैं, जिससे कि वो उस पेटेंट को बेच के भी पैसे कमाते हैं। और ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री है जिसमें अमीर लोग काफ़ी इन्वेस्ट करते हैं। अब आते हैं एसेट नंबर 10 जो है रॉयल्टीज। रॉयल्टीज में आपको कुछ परसेंटेज ऑफ शेयर मिलता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आपने बुक लिखा है या फिर आपने म्यूजिक बनाया है तो इसकी भी आपको रॉयल्टीज लाइफ टाइम तक मिलती रहती है। और बहुत सारे सिंगर्स आज के टाइम में लाखों करोड़ों रुपए कमा रहे हैं सिर्फ रॉयल्टीज से। तो इसमें बहुत पोटेंशियल है। अगर आप क्रिएटिव हैं तो बस आपको एक बार हार्डवर्क करनी है एक बुक लिखने के लिए या फिर एक म्यूजिक बनाने के लिए, लेकिन अगर वो सक्सेसफुल हो गया तो आपको लाइफ टाइम तक passive income मिलेगी जब भी लोग उस गाने को यूज करेंगे तो। तो रॉयल्टीज आपको डेफिनेटली बहुत अमीर बना सकता है। अब आते हैं एसेट नंबर 11 जो है ब्रांड एंड गुडविल। देखो, अमीर लोग ना बहुत इन्वेस्ट करते हैं अपनी ब्रांड और गुडविल बनाने के लिए, क्योंकि उनको पता है कि अगर आपकी ब्रांड अच्छी है या फिर लोग आपको अच्छा मानते हैं तो आप प्रीमियम प्राइसिंग चार्ज कर सकते हैं और लंबे समय तक आपकी और आपकी कंपनी की वैल्यू बहुत बढ़ती है। क्योंकि यहाँ पे गेम सारा ट्रस्ट का है। कस्टमर जितना आपको ट्रस्ट करेंगे उतना वो आपसे चीजें खरीदेंगे। इसीलिए रिच लोग बहुत इन्वेस्ट करते हैं अपनी ब्रांड और गुडविल में। अब आते हैं फाइनल एसेट में जो है पीपल। अमीर लोगों को पता है कि उनके पास टाइम बहुत लिमिटेड है, उनके पास रिसोर्सेज हैं पैसे के, तो उसे वो यूज करते हैं डेलीगेट करके या फिर अपने से बहुत ज्यादा बेटर लोगों को हायर करके। तो मुझे पता है कि ये सबके लिए पॉसिबल नहीं है, लेकिन जितना हो सके उतना आपको अच्छे लोगों में इन्वेस्ट करना चाहिए। यहाँ पर बात पैसे की नहीं हो रही है, यहाँ पे बात नेटवर्क की भी हो रही है। अगर आप अभी स्टूडेंट है या फिर आपने अभी अपना करियर शुरू ही किया है तो अच्छे लोगों के साथ हैंग आउट कीजिए और जिससे कि आप इंस्पायर हो कि मुझे हार्डवर्क करनी है लाइफ में, उनके साथ अपना सबसे ज्यादा टाइम बिताइए। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। आज हमने सीखा कि अमीर लोग कौन से एसेट्स में इन्वेस्ट करते हैं। आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि इन बारह एसेट्स में से आप कौन-कौन से एसेट्स में इन्वेस्ट करते हैं या फिर कौन-कौन से एसेट्स आपके पास ऑलरेडी हैं, ये भी जरूर मेंशन कीजिए कमेंट सेक्शन में। मैं आपके सारे कमेंट्स पढ़ूंगा। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। तो अगर आपको फिक्स्ड डिपॉजिट शुरू करना है तो आप Stable Money के थ्रू फिक्स्ड डिपॉजिट ओपन कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन्ड कमेंट में दिया हुआ है, तो आप इसे जरूर चेक कीजिए। तो अगर आपके पास अभी और टाइम है तो आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो में मैंने बताया है कि वो दस मिडिल क्लास ट्रैप्स क्या है जो आपको अवॉइड करनी चाहिए अगर आपको लाइफ में बहुत अमीर बनना है तो।